Hello friends, welcome to tasty kitchen. तो आज हम बनाने वाले हैं Cheese Corn sandwich. Sandwich खाना तो सबको पसंद होता है फ्रेंड्स, और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। आप इसे सुबह में नाश्ते के वक्त भी बना सकते हैं, या आप चाहें तो इसे शाम के snacks में भी बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो चलिए हम इसे बिना किसी देरी के अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक बोल ले लिया है फ्रेंड्स। अब हम इसमें एक चॉप्ड प्याज डाल रहे हैं, एक चॉप्ड टमाटर, हाफ चॉप्ड यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च लिया है। मैंने सारी वेजेस को यहाँ पे क्यूब्स में काटा है फ्रेंड्स। हाफ कप मैंने यहाँ पे Boiled Sweet Corn लिया है। अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे। हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर लिया है, हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे Black pepper पाउडर लिया है। ये बहुत ही बेसिक मसाले हैं फ्रेंड्स, ये सबके घर में अवेलेबल होते हैं। अगर आप कोई एक्स्ट्रा मसाले अपनी चॉइस के डालना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। और इसमें two to three tablespoon mayonnaise डालेंगे। और हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, हमने अपने वेजेस को अच्छे से मिक्स कर दिया है। और हम इसमें चीज़ डालेंगे फ्रेंड्स। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक अमूल का चीज़ क्यूब्स ले लिया है। इसे हम अपनी वेजेस में ग्रेट करेंगे। आप यहाँ पे मोज़रेला चीज़ या प्रोसेस्ड चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम अपने सैंडविच बनाते हैं फ्रेंड्स। सैंडविच बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो ब्रेड स्लाइसेस ले लिया है। और अपने ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर अच्छे से Butter लगाएंगे। आप Butter अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि इस पर आप जितना Butter लगाएंगे ये उतना ही टेस्टी लगेगा। ये देखिए, हमने अपने दोनों ब्रेड स्लाइसेस पे अच्छे से Butter को लगा दिया है। आप देख सकते हैं। और अपने ब्रेड स्लाइसेस पे अपनी स्टफिंग को डालेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये स्टफिंग कितनी फीलिंग लग रही है और ये बहुत ही हेल्दी होगी फ्रेंड्स, क्योंकि हमने यहाँ पे वेजेस का ही यूज़ किया है। हमने अपने दोनों ब्रेड स्लाइसेस पे अपनी स्टफिंग अच्छी तरह से फिल कर दिया है। आप देख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक चीज़ क्यूब लिया है और हम इसे अपनी स्टफिंग के ऊपर ग्रेट करेंगे। आप यहाँ पे चीज़ स्लाइस भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, मैं अपने दोनों ब्रेड स्लाइसेस पे चीज़ को अच्छे से ग्रेट कर दूँगी। आप देख सकते हैं।
और हम इसके ऊपर एक दूसरा ब्रेड रखेंगे फ्रेंड्स। हम दूसरी ब्रेड पे कोई भी बटर नहीं लगा रहे हैं। हम इसे ऐसे ही इसे रख देंगे। ये देखिए। तो चलिए अब अपनी सैंडविच को सेकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे गैस पे तवे को चढ़ा लिया है। अब मैंने यहाँ पे तवे पे थोड़ा सा बटर डाला है। हमने यहाँ पे तवे पे बटर को अच्छी तरह से स्प्रेड कर दिया है फ्रेंड्स। ये देखिए। अब हम इस पर अपनी सैंडविचेस रखेंगे। हम अपने सैंडविचेस को लो फ्लेम पर क्रिस्प होने तक सेकेंगे फ्रेंड्स। हम अपने ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर से अच्छे से बटर लगा देंगे फ्रेंड्स, ताकि ये दूसरी साइड भी अच्छे से क्रिस्प हो गए। ये देखिए, मैंने दोनों ब्रेड स्लाइसेस पे अपने बटर को लगा दिया है। हम इसे हाथों की मदद से अपने सैंडविचेस को पलट के इसके दूसरी साइड को भी अच्छे से क्रिस्प होने तक सेकेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पे अपने सैंडविचेस को पलट दिया है। आप देख सकते हैं हमारी सैंडविचेस कितने अच्छे से सिकी हुई हैं। अब हम यहाँ पे साइड साइड से थोड़ा सा बटर डाल रहे हैं ताकि हमारी सैंडविचेस अच्छे से सिक जाए। अब ये अच्छे से सिक गई हैं तो अब हम इसे निकाल लेंगे फ्रेंड्स। आप यहाँ पे चाहें तो सैंडविच मेकर में भी अपनी सैंडविचेस को सेक सकते हैं। हम एक एक करके अपने सैंडविचेस को निकाल लेंगे। अब हम अपने सैंडविचेस को चाकू की मदद से बीचों बीच काट लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, हमारा चीज़ी कॉर्न सैंडविच बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं ये कितना टेम्पटिंग लग रहा है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। ऐसे ही करके हम अपने दूसरे सैंडविच को भी काट लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, मैंने यहाँ पे इसे Tomato केचप के साथ सर्व किया है फ्रेंड्स। आप चाहे तो इसे हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो please do like, share and subscribe my channel. और आप बेल आइकन को दबाना ना भूलें, इससे आपको Tasty Kitchen की नई रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। तब तक के लिए बाय बाय।